महतारी वंदन योजना 2024 हितग्राही पंजीयन फॉर्म कैसे भरना है, आइए दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों सबसे पहले आपको अपना स्वप्रमाणित पासपोर्ट साइज का फ़ोटो यहाँ पर चिपका देना है। फिर इधर बायां हाथ में आवेदन स्थान लिखना है, दिनांक लिखना है। फिर आगे है व्यक्तिगत जानकारी। पहला बिंदु है आवेदिका का प्रकार, जो सही हो उस पर टिक लगाएं, जैसे कि विवाहित, विधवा, परित्यक्ता, तलाकशुदा। तो जो भी सही हो उस पर इस तरह से राइट का निशान लगा देना है। फिर आगे है आवेदिका का नाम आधार कार्ड के अनुसार, पति का नाम, आवेदिका के पिता का नाम, आवेदिका की जन्मतिथि। छठवां बिंदु है जन्मतिथि के सत्यापन हेतु संलग्न दस्तावेज का विवरण। दस्तावेज जो संलग्न हो उस पर टिक लगाएं। तो यहाँ पर जो भी आपके पास हो उसी पर टिक लगाना है, जैसे कि जन्म प्रमाण पत्र, पैन कार्ड, मतदाता परिचय पत्र, दसवीं की अंक सूची, शाला दाखिला खारिज प्रमाण पत्र और ड्राइविंग लाइसेंस। तो जो भी हो आपके पास उस पर टिक लगा देना है इस तरह से। सातवां बिंदु है आवेदिका की जाति और वर्ग। जैसे कि मेरी जाति है गाड़ा, तो यहाँ पर मैं लिखूँगा इस तरह से गाड़ा, और वर्ग लिखना है तो वर्ग जैसे कि मेरा है अनुसूचित जा, जा, जाति है, ठीक है, अ और जा, इस तरह से। इसके बाद अगला बिंदु है क्या आवेदिका विशिष्ट पिछड़ी जनजाति श्रेणी की है। यदि पिछड़ी जनजाति की है विशेष वाली तो आपको हाँ सेलेक्ट कर लेना है, अदरवाइज नहीं सेलेक्ट करना है। नौ नंबर, यदि हाँ तो श्रेणी पर टिक लगाएं। तो यहाँ पर देखिए कौन कौन सा जाति दिया गया है, कमार है, बैगा, बिरहोर, पहाड़ी कोरवा, अबुझमाड़िया, भुंजिया, पंडो। दसवां, आवेदिका का स्थायी पता, पूर्ण पता यहाँ पर आपको देना है। इसके बाद राज्य है छत्तीसगढ़, जिला, ब्लॉक पंचायत, वार्ड या ग्राम लिखना है। आंगनबाड़ी केंद्र का नाम लिखना है। फिर आंगनबाड़ी आंगनबाड़ी केंद्र का कोड भी यहाँ पर आपको लिख देना है। ग्यारह बिंदु है, आवेदिका का आधार कार्ड का क्रमांक संलग्न करें, आवेदिका के पति का आधार कार्ड का क्रमांक संलग्न करें, और यदि विधवा, परित्यक्ता, तलाकशुदा हो हेतु लागू नहीं है, ठीक है, विधवा, परित्यक्ता या तलाकशुदा हेतु ये जो बारह नंबर के बिंदु लागू नहीं है, इसे आप छोड़ सकती हैं, कट इस तरह से कट कर सकते हैं। आगे है, मैं इस फॉर्म के साथ अपना आधार नंबर प्रस्तुत जमा कर रही हूँ और स्वेच्छा से महिला एवं बाल विकास विभाग छत्तीसगढ़ को सहमति देती हूँ कि मेरे आधार विवरण का उपयोग मुझे प्रमाणित करने और महतारी वंदन योजना का लाभ देने के लिए किया जा सकता है। फिर आपको दूरभाष नंबर, मोबाइल नंबर दे देना है। दो नंबर है तो आपको दो नंबर यहाँ पर दे देना है। फिर अगला है तेरह नंबर बिंदु, आवेदिका का पैन कार्ड का क्रमांक, वैकल्पिक दस्तावेज यदि हो तो आपको ज़रूर यहाँ पर संलग्न कर देना है और नहीं है तो कोई बात नहीं है।
चौदह नंबर है राशन कार्ड क्रमांक, वैकल्पिक दस्तावेज, यहाँ पर क्रमांक लिखना है। और फिर उस राशन कार्ड का मुखिया का नाम जो कि पहला पेज पर दिया रहता है वो आपको लिखना है। पंद्रह नंबर के बिंदु है आवेदिका के पति का पैन कार्ड का क्रमांक, वैकल्पिक दस्तावेज। अगला, क्या आवेदिका के परिवार का कोई सदस्य भारत सरकार अथवा राज्य सरकार के शासकीय विभाग, उपक्रम, मंडल, स्थानीय निकाय में स्थायी अस्थायी संविदा पदों पर कार्यरत प्रथम वर्ग, द्वितीय वर्ग एवं तृतीय वर्ग के अधिकारी कर्मचारी है? यदि है तो आपको हाँ पर टिक लगाना है और नहीं है तो नहीं पर राइट का निशान लगा देना है। और यदि नहीं तो आपको इस आवेदन के साथ स्वघोषित शपथ पत्र भी जमा करना है, जो कि आगे मैं आपको बताऊंगा कि उसे भी आपको कैसे भरना है। सत्रह नंबर का बिंदु है, क्या आवेदिका ऐसी पेंशन भोगी है जो मासिक पेंशन प्राप्त करती है? तो यहाँ पर आपको हाँ नहीं जो भी लागू हो वो सिलेक्ट करना है। यदि हाँ तो प्रति माह कितना राशि मिलता है वो यहाँ पर लिखना है, पेंशन योजना का नाम लिखना है और यदि नहीं मिलता है तो आपको स्वघोषित शपथ पत्र संलग्न करना है। अट्ठारह, क्या आवेदिका के परिवार का कोई भी सदस्य वर्तमान अथवा भूतपूर्व सांसद, विधायक, भारत सरकार अथवा राज्य सरकार के बोर्ड, निगम, मंडल के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष है? हाँ तो आपको हाँ पर राइट का निशान लगाना है और नहीं है तो राइट नहीं पर लगा देना है। यदि नहीं तो स्वघोषित शपथ पत्र संलग्न करना है। और सभी के लिए आपको अलग-अलग घोषणा पत्र जमा करने की जरूरत नहीं है, सभी एक ही घोषणा पत्र में आ जाएगा। अगला बिंदु है, क्या आवेदिका स्वयं अथवा उसका परिवार आयकर दाता है? परिवार से तात्पर्य पति, पत्नी एवं उन पर आश्रित बच्चों से है। यदि हाँ तो आपको हाँ को राइट का निशान लगाना है, नहीं तो नहीं पर राइट का निशान लगा देना है और यदि नहीं तो स्वघोषित शपथ पत्र संलग्न करना है। अगला बिंदु है बैंक खाता। ये दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है, ये आपको बिना गलती के, बिना त्रुटि के यहाँ पर साफ सुथरा, कोई कट फट नहीं होना चाहिए, वो आपको लिखना है। बैंक का नाम, आईएफएससी कोड, क्योंकि दोस्तों ये यदि त्रुटि होगा तो डीबीटी के माध्यम से आपके खाता में राशि अंतरण नहीं हो पाएगा, तो इसे आपको बिल्कुल साफ सुथरा फिल करना है। आगे है आवेदन पत्र के साथ निम्नलिखित दस्तावेज संलग्न किए जाएं जो लागू हो। तो जो भी आप आवेदन आवेदन पत्र के साथ दस्तावेज जमा कर रहे हैं उसे इस तरह से राइट टिक लगा देंगे। जैसे ये जमा करें तो ये राशन कार्ड जमा करें तो राशन कार्ड पर राइट का निशान लगाना है। आवेदिका का आधार कार्ड, विवाहित होने की पुष्टि प्रमाण पत्र, विधवा होने की स्थिति में ये सब यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद फिर से आपको नीचे में पता, दिनांक लिखना है और यहाँ पर आवेदिका का हस्ताक्षर रहेगा। और ये जब फॉर्म आप जमा करेंगे तो आपको ये वाला रसीद काट के दिया जाएगा, जिसमें दिया गया देखिए आवेदिका श्रीमती आपका नाम रहेगा, पति या पिता, फिर है वार्ड क्रमांक, ग्राम, जिला, आवेदन प्राप्ति दिनांक और फिर प्राप्त कर दे के यहाँ पर हस्ताक्षर रहेगा। अब देखते हैं स्वघोषणा शपथ पत्र को। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले लिखना है मैं, अपना नाम लिखना है, पति का नाम, वर्तमान पता और स्थायी पता। यदि दोनों पता सेम हो तो आपको दोनों पता लिख देना है दोनों जगह।
फिर आगे है, शपथ पूर्ण प्रमाणित करता हूँ कि, करती हूँ कि पहला बिंदु, मैं अथवा मेरे परिवार का कोई भी सदस्य वर्तमान में भारत सरकार अथवा राज्य सरकार के शासकीय विभाग, उपक्रम, मंडल, स्थानीय निकाय में स्थायी अस्थायी संविदा के प्रथम, द्वितीय, तृतीय वर्ग के अधिकारी कर्मचारी नहीं हैं। दूसरा, मैं अथवा मेरे परिवार का कोई भी सदस्य वर्तमान अथवा भूतपूर्व लोकसभा, विधानसभा का सदस्य अथवा बोर्ड, निगम, मंडल में अध्यक्ष, उपाध्यक्ष नहीं है। तीसरा, मेरे पति का व्यवसाय कार्य खाली स्थान है, जिससे मेरे मेरे पति परिवार के सभी स्रोतों से कुल वार्षिक आय इतना रुपए है एवं इस कारण मेरे परिवार में कोई भी सदस्य आयकर दाता नहीं है। ये आपको भरना है। इसके बाद यहाँ पर आवेदिका का हस्ताक्षर रहेगा। आगे है, आवेदन पत्र में दिए गए विवरण तथ्य मेरे विवेक से सत्य है। यदि आवेदन पत्र में दिए गए कोई विवरण तथ्य मिथ्या पाए जाते हैं तो मेरे विरुद्ध कार्यवाही करते हुए आवेदन स्वतः निरस्त किए जाने पर मुझे कोई आपत्ति नहीं होगी तथा झूठे शपथ पत्र प्रस्तुत किए जाने के कारण की गई विधि सम्मत कार्यवाही के लिए मैं स्वयं जिम्मेदार होंगी। तो यहाँ पर आपको गवाह का हस्ताक्षर, एक गवाह का नाम और पूरा पता लिखना है। फिर इधर आवेदिका का हस्ताक्षर, नाम और पूरा पता। तो इस तरह बड़ी आसानी से आप आवेदन एवं शपथ पत्र को भर करके जमा कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।